नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Kanya Rashi सेनापति मंगल ग्रह का राशिपरिवर्तन 26 फरवरी से लेकर 7 अप्रैल 2022, दुनिया देखेगी आपका जलवा, ये छह कार्य होकर रहेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं ग्रहों के सेनापति मंगल ग्रह 26 फरवरी 2022 को अपना राशिपरिवर्तन करने वाले हैं। तो मंगल के इस राशिपरिवर्तन का Kanya Rashi के जातकों के जीवन में क्या प्रभाव पड़ने वाला है, मंगल आने वाले अगले 40 दिनों में आपके जीवन में किस प्रकार की परिस्थितियों का निर्माण करेंगे, जीवन के किन क्षेत्रों में आपको लाभ होगा, वहीं किन क्षेत्रों में आपको सावधानी बरतनी है, इसके बारे में हम आपको जानकारी देंगे। साथ ही बताएंगे Kanya Rashi के जातकों के मंगल के इस गोचर के दौरान आपके लिए धन की स्थिति किस प्रकार से होगी और कौन से दो बड़ी घटनाएं घटित हो सकती है जिनको आपको ध्यान में रखकर चलने की आवश्यकता है। साथ ही कुछ छोटे से आसान से उपाय भी बताएंगे। तो यदि आप Kanya Rashi के जातक हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाली है, इसलिए Kanya Rashi के जातकों इस वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें। साथ ही Kanya Rashi के जातकों आपसे विनम्र निवेदन है कि वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अवश्य कर दिया करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी आज हम इस वीडियो में देने जा रहे हैं, इसलिए वीडियो को आप पूरा अवश्य देखें। तो दोस्तों, Kanya Rashi के जातकों मंगल ग्रह का यह जो गोचर है यह कब से लेकर कब तक होने वाला है। तो दोस्तों, मंगल देव 26 फरवरी 2022 को बृहस्पति की राशि धनु राशि से निकलकर अपनी उच्च की राशि मकर राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं और यह 26 फरवरी को शाम चार बजकर पचास मिनट पे मकर राशि में गोचर करेंगे और अगले यानी कि 40 दिनों तक यानी कि इसी राशि में रहेंगे। यानी कुल मिला के कहा जाए तो देखिए, मंगल का यह जो राशिपरिवर्तन हो रहा है Kanya Rashi के जातकों आपके पंचम भाव पे होने जा रहा है, यानी कि वहां पर पहले से ही विद्यमान है अपनी स्वयं की राशि पे शनिदेव। शनिदेव के साथ युति बनाकर चलेंगे मंगलदेव। तो देखिए, मंगल के बारे में सबसे पहले आपको जानकारी संक्षेप में देंगे Kanya Rashi के जातकों, उसके पश्चात हम बताएंगे Kanya Rashi वाले जातकों के लिए कि कैसा प्रभाव मंगल के इस राशिपरिवर्तन का होगा। तो देखिए, मंगल को भूमि प्रॉपर्टी, भूमिपुत्र और ग्रहों के सेनापति कहा गया है। मंगल को ऊर्जा, शक्ति, पराक्रम, शौर्य, साहस, छोटे भाई बहन, सौतेले माँ, अग्नि, दुर्घटना, ऑपरेशन, इन सब चीज़ों का कारक ग्रह माना जाता है। यानी यहाँ पर मंगल ग्रह का प्रभाव होता है। वैदिक ज्योतिष के अनुसार मंगल मेष और वृश्चिक राशि के स्वामी होते हैं और जिस राशि में अभी प्रवेश करने जा रहे हैं, गोचर करने जा रहे हैं, मंगल इस राशि में उच्च के होते हैं, यानी कि मकर राशि में 26 फरवरी को गोचर करेंगे और 7 अप्रैल तक इसी राशि में रहेंगे। इसलिए मंगल की जो उच्च की राशि होती है मकर राशि होती है और शनिदेव के साथ युति भी बनाकर चल रहे हैं, तो ये काफ़ी विशेष रहने वाला है Kanya Rashi के जातकों के लिए।
कन्या राशि कन्या राशि के को मंगल जब भी अपनी स्थिति बेहतर बना के चलते हैं या उच्च के होते हैं तो जातक को बहुत ही जल्द, बहुत ही जल्द पराक्रम और साहस से भर देते हैं। अनेक प्रकार की सुख सुविधाएँ देते हैं, धन लाभ देते हैं, सरकारी नौकरी में लाभ होते हैं, देते हैं। क्योंकि मंगल ग्रह सेना वर्दीधारी पुलिस से संबंधित नौकरी में ज़्यादा रुचि लेते हैं ऐसे व्यक्ति अगर मंगल प्रभावी हैं तो। यदि मंगल कमज़ोर हो तो शत्रुओं से परेशानी और दुर्घटना, ऑपरेशन जैसी स्थिति या फिर रक्त खून जैसी संबंधित समस्याएँ, परेशानियों का सामना करना पड़ता है। आइए अब जानते हैं कन्या राशि के जातकों की मंगल ग्रह का यह जो राशिपरिवर्तन होने जा रहा है, ये आपके लिए किस प्रकार की संभावनाओं का निर्माण करेगा। आपकी आपकी आर्थिक स्थिति, करियर और बिजनेस व्यापार कारोबार कैसा रहेगा, दाम्पत्य जीवन कैसा रहेगा, पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, स्वास्थ्य, एजुकेशन और लव लाइफ कैसी रहेगी। तो कन्या राशि के जातकों सबसे पहले बात कर लेते हैं आपका करियर और बिजनेस व्यापार कैसा रहेगा। कन्या राशि के जातकों निश्चित तौर पर कहा जाए तो कई विशेष उपलब्धियां प्राप्त हो रही है, कई महत्वपूर्ण आपको लाभ मिलेंगे मंगल के इस राशिपरिवर्तन के दौरान, क्योंकि इसमें आप अपने करियर में कुछ महत्वपूर्ण यानी कि निर्णय ले सकते हैं। दुनिया देखेगी आपका जलवा, यानी कि आपके छह कार्य भी पूरे होंगे। सबसे पहले तो जो आपका प्रमोशन रुका हुआ था वो प्रमोशन आपके करियर में आपको सफलता प्राप्त होगी, ये पहला कार्य पूरा होगा करियर में। दूसरा कार्य कन्या राशि के जातकों मंगल के इस राशिपरिवर्तन से पूरा होगा, बिजनेस व्यापार में कोई महत्वपूर्ण डील को लेकर। दुनिया आपकी देखेगी जलवा, दुनिया आपके कामयाबी का जलवा देखेगी, लोग आपसे काफ़ी यानी कि प्रभावित होंगे, आपके दिनचर्या से, आपके कार्यशैली से लोग काफ़ी प्रभावित होंगे। कन्या राशि के जातकों मंगल के इस राशिपरिवर्तन से कई महत्वपूर्ण आपके काम बनते चले जाएंगे। जो काम काफ़ी दिनों से अटके हुए थे, लटके हुए थे, वो भी काम बनेंगे, यानी कि इसमें मिसाल स्थापित करते नजर आएंगे। मंगल के इस राशिपरिवर्तन से कन्या राशि के जातकों आपको विदेशों से भी लाभ होगा, विदेश की यात्राएं होंगी। साथ ही पार्टनरशिप में बिजनेस व्यापार करते हैं तो तीसरा कार्य आपको धन को लेकर होगा, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। साथ ही बैंक के क्षेत्र से लोन के रूप में भी आज यानी कि आपको महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त होंगे। कन्या राशि के जातकों 26 फरवरी से लेकर 7 अप्रैल के बीच आपको कई प्रकार की उपलब्धियां प्राप्त होंगी। मंगल के इस राशिपरिवर्तन से आप महत्वपूर्ण लाभ कमा पाएंगे। इसमें आपके घर परिवार की स्थिति अच्छी रहेगी, दाम्पत्य जीवन में खुशहाली आएगी, संतान प्राप्ति को लेकर चौथा कार्य पूरा होगा, संतान की चाहत पूरी होगी, संतान की कामयाबी प्राप्त होगी। कन्या राशि के जातकों मंगल के इस राशिपरिवर्तन से आपकी लव लाइफ बहुत अच्छी रहने वाली है। लव पार्टनर के साथ आप विवाह के यानी कि शादी के प्रस्ताव रख सकते हैं और ये आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, कामयाबी से भरा रहेगा। घर में जो अविवाहित जातक है, सिंगल जातक हैं कन्या राशि के जातकों, उनके लिए नए ऑफर आ सकते हैं, शादी विवाह की चर्चाएं हो सकती है। घर में शुभ मंगल कार्य होंगे, महत्वपूर्ण कार्यों में लाभ देखने को मिलेगा। पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में भी कन्या राशि के जातकों को नई उपलब्धियां प्राप्त होंगी, महत्वपूर्ण अवसर प्राप्त हो रहे हैं। कन्या राशि के जातकों मंगल के इस राशिपरिवर्तन से विदेश जाने की योजनाएं बना सकते हैं, विदेश से आपको लाभ मिलेगा, यात्राओं के योग बनेंगे, यात्राओं में आपको लाभ मिलेगा। हालांकि आप अपने करियर और बिजनेस व्यापार के सिलसिले से जा सकते हैं।
स्टूडेंट के लिए बहुत अच्छा रहेगा और पांचवा कार्य स्टूडेंट के लिए यहाँ पर कामयाबी से भरा रहेगा। महत्वपूर्ण आपके रिजल्ट प्राप्त हो सकते हैं और एग्जाम देने का महत्वपूर्ण मौका मिलेगा। क्योंकि दोस्तों बता दें कि इसमें आप अपनी मेहनत और दम पर और अपने पराक्रम के दम पर कई महत्वपूर्ण कामयाबी प्राप्त करेंगे। छठा कार्य यहाँ पर प्रेम जीवन में खुशियाँ बरसेंगी और वैवाहिक जीवन में तनाव खत्म होगा और आपस में यानी कि मतभेद खत्म होगा। छह कार्य पूरे होते नजर आ रहे हैं कैरियर में, बिजनेस व्यापार में, घरेलू जीवन में, प्रेम जीवन में, दाम्पत्य जीवन में, पढ़ाई लिखाई के क्षेत्र में हर तरह से आपको लाभ मिल रहे हैं। यहाँ पर कन्या राशि के को मंगल के इस राशिपरिवर्तन से आपकी दुनिया कामयाबी का जलवा देखेगी। आपकी यानी कि वाणी पे काफ़ी मिठास आएगी। वाणी के द्वारा भी कुछ महत्वपूर्ण कार्यों को करते नजर आएंगे। कुछ ऐसे कार्य करेंगे पूरे जो काफ़ी दिनों से आपके नहीं बन पा रहे थे, तो निश्चित तौर पे ये स्थितियाँ काफ़ी बेहतर होगी। हर प्रकार की संभावनाएं आपके पक्ष में हो रही है। कुछ नए कार्यों को पूरा करने का प्रयास भी करेंगे। कन्या राशि के जातकों मंगल के इस राशिपरिवर्तन से आप अनसुलझे मुद्दे सुलझेंगे। घर परिवार की स्थितियाँ काफ़ी अच्छी रहेगी। घर परिवार में बड़े भाई बहनों का सहयोग और माता पिता के स्वास्थ्य में लाभ होगा। साथ ही यहाँ पर जो कुछ नए डिसीजन और फैसले ले सकते हैं, बिजनेस व्यापार का विस्तार करने सोच सकते हैं, लॉटरी सट्टा से लाभ होगा। साथ ही यहाँ पर धन इन्वेस्ट करके पहले अगर आपने निवेश किया तो उससे आपको लाभ होगा, या फिर शेयर मार्केटिंग और साथ ही साथ जमीन प्रॉपर्टी में धन इन्वेस्ट करके अच्छा खासा लाभ कमा सकते हैं। दो तीन सावधानियां जरूर आपको विशेष रखनी है, जो मैंने पहले ही शुरू में बताया था कि आपको किसी को उधार कर्जा नहीं देना है, वाद विवाद नहीं करना है, गाड़ी वाहन का प्रयोग कम करें, क्योंकि यहाँ पर चोट चपेट लगने की संभावना, इसलिए सावधानी बरतनी है। और आपको किसी की चुगली या फिर किसी की बुराई नहीं करनी है, हालांकि किसी के काम पे दखल अंदाजी भी नहीं करनी है। इन चीज़ों से आपको सावधानी बरतनी है कन्या राशि के जातकों। और अगर आप इन चीज़ों की सावधानी बरतते हैं तो मंगल ग्रह का विशेष लाभ देखने को मिलेगा। अगर आप मंगल ग्रह के शुभ परिणामों को प्राप्त करना चाहते हैं तो कन्या राशि के जातकों मंगलवार के दिन आप हनुमान जी को लाल सिंदूर, मीठा पान और लड्डू जरूर चढ़ाएं और आप यानी कि ओम हन हनुमते नमः इस मंत्र का जाप करें तो विशेष लाभ होगा। मंगलवार के दिन कन्या राशि के जातकों आपको यानी कि मसूर की दाल का दान भी करना है, लाल कपड़े में बांध के अपने सर से तीन बार उल्टे बार के, तो विशेष लाभ होगा। तो ये था कन्या राशि के जातकों के लिए मंगल ग्रह का यानी सेनापति मंगल ग्रह का राशिपरिवर्तन 26 फरवरी से लेकर 7 अप्रैल 2022 तक का राशिफल। तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय शनिदेव।